जय श्री राम। साल तो 2024 में ganga dashahra kab hai, किस विधि से पूजा करनी है, क्या-क्या आपको उस दिन करना है और क्यों करना ज़रूरी है, सारी बातें जाने हम इस वीडियो में, तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। हिंदू धर्म में माँ ganga को मोक्षदायिनी के रूप में जाना जाता है। जैसे ही आपने सुना ही होगा कि ganga नहाने से पाप धुल जाते हैं, तो ganga माता जो है वो मोक्ष देने वाली है, हमारे पापों को नष्ट करने वाली है। वैदिक पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि के दिन ganga dashahra का पर्व मनाया जाता है। इस दिन क्योंकि विशेष रूप पर माँ ganga धरती पर अवतरित हुई थी, मान्यता है इस दिन पवित्र नदी में स्नान करना, दान पुण्य करने से विशेष लाभ मिलता है और व्यक्ति को सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। और इस दिन भगवान शंकर की पूजा अर्चना करने का विशेष महत्व होता है। तो आइए जान लेते हैं कि 2024 में ganga dashahra kab hai. तो इस साल 2024 में ganga dashahra का जो त्यौहार है वो मनाया जाएगा 16 जून दिन रविवार को। इस दिन स्नान करने के लिए ब्रह्म मुहूर्त बेहद शुभ मुहूर्त होगा। इसके अलावा सात बजकर आठ मिनट से सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट तक का भी बहुत ही शुभ मुहूर्त रहने वाला है। तो इस दिन आपको ganga स्नान जरूर ही करना है। आप जान लेते हैं पूजा विधि। तो ganga dashahra के दिन सुबह यानी ब्रह्म मुहूर्त में सुबह आपको जल्दी उठना है और उठकर आपको पवित्र नदी में स्नान कर यानी ganga जी में। लेकिन अगर आप नहीं कर पाए तो घर में ही ganga जल डालकर जरूर स्नान करें। इसके बाद आप साफ वस्त्र पहने और माँ ganga की विधिवत उपासना करें। जैसे आप ganga नदी में स्नान करने तो वहाँ पर जैसे हमेशा जब भी जाते हैं तो आप ganga नदी की हमेशा ganga माँ की पूजा करते हैं किनारे पर, उसको वैसे ही करनी है। तो घर पर आप ganga माता की पूजा करने के लिए आपको क्या करना है, एक परात ले लेनी है या कोई भी थोड़ा सा बड़ा बर्तन ले लेना, उसमें ganga जल डाल लेना और ऊपर से आपको सादा पानी मिला देना है। तो इस तरीके से आप ये समझ कर रखें कि जो ganga माँ है वही आपको घर पर ही वैसे ही कर लेना है कि आप ganga माँ की वहाँ पर जाकर ही पूजा अर्चना कर रहे हैं। उसके बाद आप अपनी पूजा विधि करेंगे, जैसे कि उन्हें कुमकुम, अक्षत, फूल, मिठाई, भोग, धूप, दीप, ये सारी चीज़ें जितना करते हैं ये सारी आपको वहीं पर आपको घर पर ही करनी है। आप घर को सजा लीजिए, चौक बना लीजिए, रंगोली बना लीजिए, इस तरीके से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। अच्छे से जहाँ पर पूजा करें विधिवत साज सजाकर, उसके बाद आप ganga माँ की पूजा करें। इस दिन भगवान विष्णु की भी, भगवान शिव की भी पूजा करने का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है, क्योंकि माँ ganga को भगवान शिव ने ही अपने जटा में धारण किया था। इसी दिन माँ ganga का अवतरण भी हुआ था और जब ज़्यादा माँ ganga का वेग नहीं रुक पा रहा तो भगवान शिव ने ही अपनी जटा में उसे धारण किया है। इसके लिए भगवान शिव की भी इस दिन पूजा अर्चना जरूर से ज़रूर की जाती है। तो आप भगवान शिव की भी पूजा अर्चना जरूर करें। इस दिन आप ganga चालीसा, ganga स्तुति, ये सारी चीज़ें आप ज़रूर करें और शाम के समय आप माँ ganga की आरती ज़रूर करें।
तो इस तरीके से आप बहुत ही आसान विधि से घर पर ही माँ गंगा की पूजा कर सकते हैं। और इस दिन आप सूर्य को अर्घ यानी जल जरूर दें। जब हम गंगा नदी में भी स्नान करते हैं, वहाँ पर भी आप देखते होंगे लोग बीच में खड़े होकर उस दिन सूर्य को अर्घ जरूर देते हैं। तो आप घर पर भी जब आप पूजा करें तो उस दिन अर्घ आप सूर्य को जरूर दें। इसके अलावा आपको दान पुण्य इस दिन जरूर करना चाहिए। जब भी हम गंगा स्नान करने भी जाते हैं, वहाँ पर आप देखते होंगे कि लोग जब भी जाते हैं तो घर से कुछ ना कुछ लेकर जाते हैं, वहाँ पर दान पुण्य जरूर करते हैं। तो इस तरीके से आप जब घर पर भी कर रहे हैं तो उस दिन आप अपनी सामर्थ्य अनुसार दान पुण्य जरूर करें। लोगों की सहायता करें, क्योंकि ज्येष्ठ मास का जो महीना होता है वो बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है इस महीने में। तो अधिकतर चीज़ें जो गर्मी से जुड़ी चीज़ें हैं उन चीज़ों का दान करना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। क्यों आपको इस दिन स्नान करना चाहिए गंगा में और क्यों पूजा अर्चना करना चाहिए, ये भी हम जान लेते हैं। तो गंगा स्नान करने से सुख समृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। माना जाता है कि इस दिन गंगा स्नान करने से दस पाप नष्ट हो जाते हैं। इसमें आपके निषिद्ध हिंसा, पर स्त्री गमन, बिना दुही वस्तु को लेना, कठोर वाणी, दूसरे के धन को लेने का विचार करना, दूसरों का बुरा करना, व्यर्थ की बातों में दुराग्रह, झूठ बोलना, चुगली करना, दूसरों का हित करना, इस तरीके की सारे जो आपके पाप हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो इसीलिए इस दिन आपको गंगा स्नान, गंगा की पूजा और दान पुण्य करना, लोगों की सहायता करना बहुत ही ज़रूरी होता है। ganga dashahra के दिन ब्राह्मणों को गेहूं, तिल का दान और साथ ही दक्षिणा भी आप जरूर दें। इस दिन सुहागिनियों को श्रृंगार की सामग्री दान करें। हो सके तो आप अपनी सामर्थ्य अनुसार जिस चीज़ का भी दान आप कर सकते हैं उस चीज़ का दान जरूर करें, चाहे वो खाने पीने की चीज़ हो, चाहे वो इस्तेमाल करने की चीज़ हो, चाहे वो पहनने की चीज़ हो। गरीबों को, ज़रूरतमंदों को अन्न, धन, वस्त्र का दान करें। इसके अलावा ganga dashahra के दिन पानी का दान करना पुण्यकारी माना जाता है, क्योंकि सबसे बड़ा अन्न और जल का ही दान होता है। तो गर्मी का महीना होता है जेठ मास का, तो आप ज़रूरतमंद को पानी, मीठा शरबत, खाने पीने की चीज़ें हो, इनका दान सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ganga dashahra के दिन ज़रूर करनी चाहिए। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।